Hello student, how are you? I hope आप सभी ठीक होंगे। तो आज से हम एक्सरसाइज वन बी के क्वेश्चन नंबर फोर से आपको बताएंगे, ठीक है। Selina concise class ninth ICSE board का न्यूमेरिकल है। देखो क्या लिखा है, कह रहा है a boy uses a vernier caliper to measure the thickness of his pencil. कह रहा है एक लड़के ने वर्नियर कैलिपर इस्तेमाल किया अपनी पेंसिल की थिकनेस यानी कि मोटाई को नापने के लिए, अपनी पेंसिल की मोटाई को नापने के लिए उसने वर्नियर कैलिपर का इस्तेमाल किया। He measures is to be 1.4 millimetre, ठीक है। उसने ये पाया कि उसकी जो पेंसिल की मोटाई है वो 1.4 मिलीमीटर है। कह रहा है if the zero error of the vernier caliper is plus 0.02 centimetre. कह रहा अगर वर्नियर कैलिपर की, वर्नियर कैलिपर की zero error plus 0.02 centimetre दी हुई है, then what is the correct thickness of the pencil. तो करेक्ट थिकनेस क्या होगी? बहुत आसान क्वेश्चन है बेटा, देख लो कैसे करेंगे सोल्यूशन, ठीक है। अच्छा, करेक्ट थिकनेस कैसे पता चलेगी? ये आपकी जो एरर दी हुई है ये पॉजिटिव एरर है, ठीक है। पॉजिटिव एरर का मतलब ये होता है कि आपके इंस्ट्रूमेंट ने प्लस 0.02 सेंटीमीटर ज़्यादा नाप लिया है, एक्चुअल लेंथ से, एक्चुअल थिकनेस जो होनी चाहिए थी उससे ये ज़्यादा नाप लिया है, इसको कहते हैं पॉजिटिव एरर। तो बेटा करेक्ट थिकनेस कैसे पता लगाओगे? जो आपकी, जो आपने मेजर किया था उसमें से ये एरर क्या करोगे, माइनस कर दोगे। प्लस का मतलब होता है ज़्यादा नाप लेना। अगर आपके इंस्ट्रूमेंट ने ज़्यादा नाप लिया है एरर के चलते, पॉजिटिव एरर के चलते, तो आप क्या करोगे, माइनस करोगे करेक्ट थिकनेस को नापने के लिए, ठीक है। तो चलिए करेक्ट थिकनेस कैसे नापेंगे। अच्छा, पहली बात ये देख लो, ये 1.4 मिलीमीटर है। तो एक काम ये करोगे आप, पहले इसको क्या करोगे, या तो इसको मिलीमीटर में कर लो थिकनेस को प्लस 0.02 सेंटीमीटर को, ठीक है। तो आप देखो, आप यहाँ पे लिखोगे ज़ीरो एरर, ज़ीरो एरर कितनी दी हुई है आपको, प्लस 0.02 सेंटीमीटर। इसको आप मिलीमीटर में कन्वर्ट करोगे, ठीक है। साइड में देख लो, एक सेंटीमीटर में होते हैं बेटा 10 मिलीमीटर, एक सेंटीमीटर में होते हैं बेटा 10 मिलीमीटर, ठीक है। तो प्लस 0.02 का मल्टीप्लाई कर दोगे 10 से, ठीक है। ये एक गिनती क्या होगी, राइट हैंड साइड में शिफ्ट हो जाएगी डेसिमल, तो आंसर आ जाएगा आपका 0.2 मिलीमीटर। समझ में आया कि नहीं? ये वाला पॉइंट जो है ये आगे बढ़ गया। वैसे तो यहाँ प्लस दो ज़ीरो बचेंगे, जब ये वाला पॉइंट आगे बढ़ जाएगा राइट हैंड साइड में तो यहाँ पे दो ज़ीरो बचेंगे, ठीक है। लेकिन दो ज़ीरो लिखने का बेटा कोई मकसद ही नहीं है, तो आप क्या लिखोगे, क्या लिखोगे, 0.2 मिलीमीटर, ये आगे ज़ीरो थिकनेस, सॉरी माफ़ करिएगा ज़ीरो एरर। तो करेक्ट थिकनेस कैसे पता लगाओगे बेटा, करेक्ट थिकनेस ठीक है, आपकी एक्चुअल लेंथ कितनी थी जो आपने नापी थी, actual thickness zero one point four millimetre, इसमें से माइनस कर दोगे ज़ीरो पॉइंट टू मिलीमीटर, आंसर कितना आ जाएगा, वन पॉइंट टू मिलीमीटर आ जाएगा आपका करेक्ट थिकनेस। क्लियर है बेटा अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, समझ में आया? अगर पॉजिटिव एरर दिया होगा तो माइनस करेंगे, नेगेटिव एरर दिया रहता है उसका मतलब ये होता कि आपके इंस्ट्रूमेंट ने उतना कम नापा है जितना भी आपका नेगेटिव एरर रहेगा, तो उस केस में क्या करते हैं, प्लस करते हैं। यानी यहाँ पे अगर प्लस है तो माइनस करेंगे करेक्ट थिकनेस नापने के लिए, अगर यहाँ पे माइनस होता तो प्लस कर देते। ठीक है, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, ये भी आपका आसान है। देखो क्या कह रहा है, कह रहा है a vernier caliper has its main scale graduated in millimetre. अच्छा, जो वीएसडी की जो स्केल है, ठीक है, सॉरी माफ़ करिएगा, जो मेन स्केल है वर्नियर कैलिपर की जो मेन स्केल है वो मिलीमीटर में है। ठीक है, इसका सोल्यूशन देखो पहले, सोल्यूशन, ठीक है, MSD main scale division in millimetre, ये किसमें दिया है आपको, मिलीमीटर में दिया। आपने पहला पॉइंट लिखा, आगे देखिए, and ten division of the vernier scale are equal to nine M M. ठीक है, यानी समझो जो आपका टेन वी एस डी है, टेन वर्नियर स्केल डिवीजन जो है टेन वी एस डी, ये आपका नाइन मिलीमीटर के बराबर है। क्लियर है, तो यहाँ से वन वी एस डी या सिर्फ वी एस डी की वैल्यू क्या आ जाएगी, टेन इधर शिफ्ट कर देंगे तो ये हो जाएगा नाइन अपॉन में टेन एम एम। क्लियर है। लीस्ट काउंट बेटा निकलता कैसे ये समझो पहले, लीस्ट काउंट पूछा है क्वेश्चन में। ठीक है, तो आप एल सी लीस्ट काउंट निकलता है आपका एम एस डी यानी मेन स्केल डिवीजन में से आप माइनस कर दोगे वी एस डी। ठीक है, अब देखो जो आपका मेन स्केल डिवीजन है ना वो मिलीमीटर में है, तो या तो उसको आप वन मिलीमीटर नाप लो या तो सिर्फ आप एम एस डी रहने दो तो भी ठीक है। समझ में आ रहा है कि नहीं अच्छे से? ओके चलो इसको आप वन लिख लेते हैं, माइनस वी एस डी कितना है नाइन अपॉन में टेन एम एम, नाइन अपॉन में टेन एम एम। अच्छा वन क्यों लिखा ये समझ में आया कि नहीं? ये नहीं समझ में आया। हमने ऊपर लिख दिया ना कि आपका मेन स्केल डिवीजन जो है वो मिलीमीटर में है, तो उसको एज अ होल नापने के लिए हमने यहाँ पे क्या लिख दिया, वन लिख दिया है। और वी एस डी का तो रिलेशन दिया था कि टेन वी एस डी किसके बराबर था, नाइन एम एम के बराबर था, टेन को इधर शिफ्ट कर दिया तो सिर्फ वी एस डी की वैल्यू पता चल गई और वी एस डी की वैल्यू उठा के यहाँ पुट कर दिया। इसके बाद तो आप जानते हो टेन वन ज़ा टेन और माइनस नाइन कर देंगे तो ये कितना आ जाएगा, वन अपॉन में टेन मिलीमीटर। ठीक है, इसके बाद क्या होगा, पीछे से एक गिनती के बाद पॉइंट लग जाएगा तो ये हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट वन मिलीमीटर, या इसी को आप लिख सकते हो, इसी को आप लिख सकते हो, अगर टेन से फर्दर इसको डिवाइड कर दो तो ये हो जाएगा zero point zero one centimetre.
ठीक है, तो आपका लीस्ट काउंट कितना आ गया, zero point zero one centimetre. Clear है अच्छे से। उसके बाद आपसे पूछ रहा है zero error of the vernier caliper. Vernier caliper की जीरो एरर पूछ रहा है, तो बेटा जीरो एरर निकालने का सिंपल सा फॉर्मूला आता है। देखो जीरो एरर निकालने का सिंपल सा फॉर्मूला होता है। देखो आगे आपके क्वेश्चन में कुछ और भी दिया था। उसके बाद कह रहा था when the two jaws are in contact, आपका वर्नियर कैलिपर में जो है नीचे के दो जॉ होते हैं। कह रहा अगर वो जब कॉन्टैक्ट में आ जाते हैं, the zero of the vernier scale is ahead of the zero of the main scale. Vernier scale का जो ज़ीरो है वो मेन स्केल के ज़ीरो से आगे है। अगर वर्नियर स्केल का ज़ीरो मेन स्केल के ज़ीरो से आगे होगा तो बेटा ये है पॉजिटिव एरर, ठीक है, यानी आपका जो भी आंसर आएगा वो प्लस में आएगा, ठीक है। And third division of the vernier scale coincide with a main scale division, और जो वर्नियर स्केल का थर्ड डिवीजन है ना वो मेन स्केल से कोइंसाइड कर जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे, यहाँ पे आप वही वाला डिवीजन लेते हो जो वीएसडी का और एमएसडी का कोइंसाइड करता है। वो कौन सा डिवीजन है, थर्ड डिवीजन है, तो थ्री लिखा, इंटू में लीस्ट काउंट लिख दोगे, लीस्ट काउंट, ठीक है, लीस्ट काउंट, अच्छा एलसी लिख लो, कितना हो जाएगा प्लस थ्री इंटू में लीस्ट काउंट कितना दिया है zero point zero one, multiply कर देंगे, आंसर कितना आ जाएगा plus zero point zero three centimetre. समझ में आया अच्छे से। पहले हमने लीस्ट काउंट निकाला, सिंपल सा तरीका था, इस तरीके का क्वेश्चन तो आप पहले करके आए हो, ठीक है। जीरो एरर कैसे निकालते हैं, पहले इसका साइन डिसाइड करेंगे। अगर वर्नियर स्केल का ज़ीरो एमएसडी यानी मेन स्केल के ज़ीरो से आगे है तो वो पॉजिटिव एरर होगा। फिर यहाँ पे वो नंबर लिखते हैं जहाँ पे वीएसडी और एमएसडी कोइंसाइड कर रहे हैं कोई जो से भी डिवीजन पे, तो यहाँ पे दिया था थर्ड डिवीजन, इंटू में लीस्ट काउंट कर देंगे। लीस्ट काउंट यहाँ पे जीरो पॉइंट जीरो वन आया था, मल्टीप्लाई कर दिया, zero point zero three centimetre बचा है। क्लियर है अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। चलिए इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, समझना थोड़ा था। देखो यहाँ पे क्या लिखा है, कह रहे the main scale of the V S D is calibrated in millimetre, ठीक है, यानी आपका जो मेन स्केल है एम एस डी वो एम एम में दिया हुआ है, ठीक है। तो सोल्यूशन लिखो पहले, सोल्यूशन यहाँ पे आप क्या लिखोगे, M S D main scale division in M M. उसके बाद देखो क्या लिखा है, 19 division of main scale are equal to length are equal in length to 20 division of V S D. समझो अब जो आपका 20 वी एस डी है वर्नियर स्केल डिवीजन, ये बराबर है 19 एम एस डी के, 19 मेन स्केल डिवीजन के। तो 1 वी एस डी की वैल्यू यहाँ से कितनी आ जाएगी, इधर शिफ्ट करेंगे 20 को तो हो जाएगा 19 अपॉन में 20 एम एस डी।
क्लियर है अच्छे से? ओके, इसके बाद आपसे कह रहा है लीस्ट काउंट निकालो, तो बेटा लीस्ट काउंट निकाल देंगे आप, क्या दिक्कत वाली बात है। लीस्ट काउंट कैसे निकलता है? एम एस डी में से माइनस कर देते हैं वी एस डी। अच्छा, अब क्वेश्चन में कह ही दिया है कि एम एस डी आपका किसमें है, मिलीमीटर में है, तो इस एम एस डी की जगह आप वन लिख दोगे माइनस में, ठीक है, इस एम एस डी की जगह वन लिख दोगे, फिर माइनस लिखोगे। वी एस डी की जगह क्या लिखोगे, नाइनटीन अपॉन में ट्वेंटी, और एम एस डी की जगह अगर आप वन पुट करोगे तो नाइनटीन अपॉन में ट्वेंटी इंटू में वन हो जाएगा, तो वी एस डी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, नाइनटीन अपॉन में ट्वेंटी। एक बार फिर से समझ लो, एम एस डी की जगह वन लिखा है, वन क्यों लिखा है कि क्योंकि एज अ होल हम, क्योंकि एज अ होल हम वन मान लेते हैं, तो एम एस डी की जगह यहाँ वन लिखा, यहाँ पे वन लिखेंगे तो वी एस डी की वैल्यू क्या आ जाएगी, नाइनटीन अपॉन में ट्वेंटी। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस कर देंगे, ठीक है, तो ट्वेंटी वन से ट्वेंटी हो जाएगा और माइनस नाइनटीन करेंगे तो वन आएगा आंसर, तो हो जाएगा वन अपॉन में ट्वेंटी। क्लियर है अच्छे से? अच्छा, इसको आप सॉल्व कर लो तो आंसर कितना आएगा, ये आंसर आएगा आपका zero point zero five millimetre. Solve कर लोगे ना, डिवाइड करके बेसिकली सॉल्व करना होगा। ये आपका मिलीमीटर में आया है, और अगर इसी चीज़ को आप सेंटीमीटर में ले जाओगे तो टेन से फर्दर डिवाइड करोगे, जब टेन से फर्दर डिवाइड करोगे तो आंसर आ जाएगा zero point zero zero five centimetre. ठीक है, थोड़ा मैं आपको बता दूं, आपको ये ना लगे सर डायरेक्ट डायरेक्ट करा दे रहे हैं। पहले वन को ट्वेंटी से डिवाइड करना सिखाता हूँ, देखो कैसे करेंगे। आपने वन लिखा, यहाँ पर ट्वेंटी लिख दिया, ठीक है, पॉइंट लगाएंगे, ज़ीरो बढ़ाएंगे, अभी भी नहीं जा रहा, ज़ीरो बढ़ाया, ज़ीरो बढ़ गया, फिर फाइव बार में चला जाएगा, ट्वेंटी फाइव से हंड्रेड। आंसर कितना आया, पॉइंट ज़ीरो फाइव मिलीमीटर। देखने में अच्छा नहीं लग रहा था, इस वजह से हमने एक जीरो यहाँ पे और बढ़ा दिया, तो zero point zero five millimetre आया। अब इसको आप टेन से डिवाइड करोगे तो आपको जो भी आंसर मिलेगा वो सेंटीमीटर में मिलेगा, क्योंकि आपके एक सेंटीमीटर में टेन एम एम होते हैं, ठीक है, और वन एम एम में कितने सेंटीमीटर होंगे, टेन को इधर शिफ्ट करोगे तो ये हो जाएगा वन अपॉन में टेन सेंटीमीटर, ठीक है। यानी अगर मिलीमीटर में कोई चीज़ दी है उसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है तो टेन से क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। इसको कर दीजिए टेन से डिवाइड, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव है, अपॉन में टेन कर देंगे, ठीक है। अब देखो पॉइंट के बाद दो गिनती है ना, पॉइंट हटाओगे नीचे दो जीरो बढ़ा दोगे, आंसर कितना आएगा, फाइव अपॉन में थाउजेंड। ये वाली दो ज़ीरो का कोई वैल्यू नहीं थी इस वजह से नहीं लिखा है। अब देखो अब पीछे से क्या करोगे, नीचे तीन जीरो है तो पीछे से तीन गिनती के बाद पॉइंट लगा दोगे, फाइव लिखेंगे। अब दो गिनती और आपको जनरेट करनी पड़ेगी तो दो ज़ीरो लगा दो, हो गई ना तीन गिनती, पॉइंट लगाया आगे एक ज़ीरो लगा दिया, ये आपको आगे किसमें आ गया, सेंटीमीटर में आ गया। क्लियर है अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, बात है तो बताओ।
ओके, चलिए इसके बाद देखिएगा, इसके बाद आपसे पूछ रहा है रेडियस ऑफ क्या, सिलेंडर, सिलेंडर की क्या रेडियस है। तो बेटा सिलेंडर की रेडियस निकालने से पहले सबसे आप पहले आपको निकालना पड़ेगा जीरो एरर। क्या निकालना पड़ेगा? Zero error, zero error. पहले देखेंगे हम कि जीरो एरर पॉजिटिव है कि नेगेटिव है, ठीक है। आगे क्वेश्चन पढ़ते हैं। कह रहा है in measuring the diameter of a cylinder by this instrument the main scale reads 35 divisions and the fourth division of VSD coincides with the main scale division. अच्छा, यहाँ पे वाला सिस्टम नहीं है, लेकिन अगर ऐसा कुछ आपको रेफरेंस ना दिया रहा है तो आप ले देके। तो स्टूडेंट जैसे कि मैं आपको बता रहा था, अगर कोई भी चीज़ आपको गिवन ना हो तो उसको आप एज अ पॉजिटिव एरर ही मानोगे, ठीक है। अच्छा, पॉजिटिव एरर क्या होगी? फोर्थ डिवीजन आपका वीएसडी का एमएसडी के साथ कोइंसाइड कर रहा है, यानी फोर्थ डिवीजन वर्नियर स्केल का आपका मेन स्केल के साथ कोइंसाइड कर रहा है। तो प्लस में फोर इंटू में लीस्ट काउंट होता था, अभी पीछे बताया था प्रीवियस क्वेश्चन में, लीस्ट काउंट कितना दिया है, zero point zero zero five centimetre, ठीक है। सॉल्व कर लो, आंसर कितना आएगा, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी हो जाएगा, ठीक है। तीन गिनती के बाद पॉइंट लगाना है, यहाँ पे तो दो ही गिनती है तो एक ज़ीरो और बढ़ा देंगे, पॉइंट लगा देंगे, पॉइंट ज़ीरो टू ज़ीरो सेंटीमीटर। देखने में अच्छा नहीं लग रहा है तो एक ज़ीरो आगे और बढ़ा देंगे, ठीक है। फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फिर तीन गिनती के बाद पॉइंट लगाना था, ट्वेंटी तो लिखा था लेकिन दो ही गिनती थी तो आगे एक ज़ीरो लगाया, तीन गिनती हो गई पॉइंट लगा दिया। अब देखने में अच्छा नहीं लग रहा था पॉइंट ज़ीरो टू ज़ीरो, तो आगे एक, एक ज़ीरो और लगा दिया, दिखावे के लिए बस, ये आगे वाले ज़ीरो का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। ये आपका आया है सेंटीमीटर में ज़ीरो एरर, ठीक है। अच्छा, डायमीटर कितना था विदाउट एरर? विदाउट एरर आपका डायमीटर कितना था, 35 डिवीजन दिखा रहा है, ठीक है। आप लिखोगे यहाँ पे विदाउट एरर डायमीटर कितना दिया है बेटा, 35 डिवीजन, ठीक है। और आपका एक डिवीजन जो है वो मिलीमीटर में है, ठीक है, यानी एक डिवीजन एक मिलीमीटर दिखाएगा, यानी यहाँ पे 35 मिलीमीटर आया है, समझ रहे हो कि नहीं? देखो समझो, डायमीटर जो होगा वो मेन स्केल पे शो होगा, पहली बात, ठीक है। मेन स्केल कितने पे शो हो रहा है, 35 डिवीजन पे बेटा शो हो रहा है, ठीक है, 35 डिवीजन पे, यानी 35 मिलीमीटर पे, क्योंकि आपका एमएसडी मिलीमीटर में दिया है। तो आपका यहाँ पे कितना आ जाएगा, 35 मिलीमीटर। इसको अगर 10 से डिवाइड करोगे तो ये चीज़ किस में आ जाएगी, सेंटीमीटर में आ जाएगी, जो कि आपको करनी पड़ेगी। 35 अपॉन में 10 करेंगे तो ये आ जाएगा 3.5 सेंटीमीटर। ये बगैर एरर के है डायमीटर, लेकिन आपको तो करेक्ट डायमीटर पता करना है एरर वगैरह हटा के, ठीक है। एक मिनट, I am sorry, मैंने मेरे ख्याल से मैंने शायद गलत लिख दिया। विदाउट एरर तो पता करना है ना, ये विद एरर है बेटा, ठीक है, एरर के साथ वाला ये डायमीटर है, ठीक है। अच्छा, एरर के साथ वाला है, कोई बात नहीं, हम मानते हैं एरर के साथ वाला है, ठीक है। इसके बाद देखो बेटा क्या आएगा, यहाँ पे आप लिखोगे कि जो है correct diameter, correct diameter, correct diameter, correct diameter कितना होगा बताओ ज़रा। 3.5 लिखोगे आप, ओके, 3.5 लिखोगे, ठीक है। उसके बाद बेटा उसमें प्लस कर दोगे आप, इसकी जीरो एरर को क्या करोगे बेटा, प्लस कर दोगे। जीरो एरर को क्या करोगे, प्लस कर दोगे। कर देते हैं बेटा प्लस जीरो एरर को, तो ये आ जाएगा जीरो पॉइंट, यानी एरर को प्लस कर रहा हूँ, zero point zero two. Answer कितना आ जाएगा? आगे जीरो लिखना चाहो लिख दो, नहीं लिखना चाहो ना लिखो, क्योंकि टर्मिनल जीरो का कोई भी मतलब नहीं होता। ये आंसर आ जाएगा आपका three point five two, three point five two centimetre. ये आपका आया है करेक्ट डायमीटर। उसके बाद आप रेडियस निकाल लो, ठीक है, क्लियर है ना। इसके बाद आप रेडियस निकाल लो। यहाँ पे रेडियस क्या होता है, डायमीटर का आधा होता है। डायमीटर कितना दिया था, 3.52 का हाफ कर दोगे, आंसर कितना आ जाएगा, one point one five fifteen हो जाएगा, सेवन बार में जाएगा, फिर वन टू सिक्स ट्वेल्व हो जाएगा, सिक्स बार में जाएगा, one point seven six centimetre आ जाएगा। क्लियर है अच्छे से स्टूडेंट? एक चीज़ समझना, आप शायद यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे हो, ठीक है। यहाँ पे आप जीरो एरर का कोई मतलब समझो ही ना, ठीक है। यानी आप positive zero error, negative zero error, आप कुछ देर के लिए इसको क्या करो, साइड में रख दो। कुछ देर के लिए क्या करो, साइड में रख दो, ठीक है। अगर आपको यहाँ पे कोई भी चीज़ अगर ना दी रहे क्वेश्चन में कि पॉजिटिव एरर है निगेटिव एरर है, तो आप डायरेक्ट एरर निकालोगे और उसमें से क्या करोगे, माइनस कर दोगे। कभी भी नेगेटिव एरर सोच के इस क्वेश्चन को मत करना, ठीक है, जब तक आपको गिवन ना हो कि नेगेटिव एरर है। ओके बेटा स्टूडेंट, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इस वीडियो को उन बच्चों तक ज़रूर पहुंचाएं जो कोचिंग को अफोर्ड नहीं कर सकते। Thank you.